हेलो दोस्तों, स्वागत है आपको इस वीडियो में। मैं हूं shatrughan yadav, आप देख रहे हैं shatrudhan_teaching centre। दोस्तों यह जो वीडियो है समतुल्य बट्टा ज्ञात करने के लिए इसमें बताया जाएगा। दोस्तों दो या दो से अधिक क्रमिक बट्टा दिया रहता है और उसे कहा जाता है कि एकल बट्टा या समतुल्य बट्टा बताइए क्या होगा। तो मैं इस वीडियो में समतुल्य बट्टा ज्ञात करने का एक बहुत ही बेहतरीन तरीका बताने वाला हूँ। मात्र एक फार्मूला लगाना है, समतुल्य बट्टा ज्ञात हो जाएगा। चलिए वो फार्मूला क्या है मैं बताता हूँ। दोस्तों इस वीडियो को आप पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि हमारा वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। चलिए शुरू करते हैं। समतुल्य बट्टा ज्ञात करने के लिए मात्र एक फार्मूला मैं बताऊंगा। सौ माइनस सौ गुने बट्टाएँ, है ना। बट्टाएँ क्या होगा भाई, बट्टाएँ लगा दीजिए, बट्टाएँ, जितना बट्टा रहेगा उतना बट्टा। ये है समतुल्य बट्टा। समतुल्य बट्टा, समतुल्य बट्टा ज्ञात हो जाएगा। अब ये बट्टाएँ का मतलब क्या है, बट्टाएँ का, बट्टाएँ का मतलब है दोस्तों सौ में से घटा करके बटा सौ लिख देना है। मतलब यहाँ पर बट्टाएँ का अर्थ है सौ माइनस बट्टा प्रतिशत बटा सौ, जितना रहेगा उतना। दो गो है तो दो बार ऐसा काम करेंगे, तीन गो है तो तीन बार ऐसा काम करेंगे, है ना। चलिए एग्जाम्पल लेते हैं। एग्जाम्पल क्वेश्चन, एग्जाम्पल क्वेश्चन है दस प्रतिशत तथा बीस प्रतिशत बट्टाएँ का एकल बट्टा क्या होगा, एकल बट्टा क्या होगा। चलिए एकल बट्टा या समतुल्य बट्टा का फॉर्मूला है सौ घटाव सौ गुने बट्टाएँ। तो बट्टाएँ यहाँ दो तरह के, एक दस प्रतिशत और दूसरा बीस प्रतिशत। तो दस प्रतिशत के लिए बट्टा यहाँ लिखेंगे नब्बे बटा सौ, नब्बे बटा सौ। बीस प्रतिशत के लिखाएगा कितना, अस्सी बटा सौ। चूँकि बट्टा हमेशा सौ से क्या होता है दोस्तों, घटता है, किसी भी हाल में बढ़ेगा नहीं। बट्टा हमेशा सौ से क्या होगा, घटेगा। इसीलिए दस है तो नब्बे बटा सौ, बीस है तो अस्सी बटा सौ। यहाँ पर एक और बट्टा रहता था, एक और गुना कर देते हैं, जितना बट्टा रहता सौ में से घटा करके। अब इसको आपको हल करना है, ठीक है। ये कट गया, ये भी कट गया, है ना। सौ घटाव नौ अठी बहत्तर, अब बहत्तर जाएगा दोस्तों, कितना हो जाएगा, अट्ठाईस प्रतिशत। अट्ठाईस प्रतिशत इसका समतुल्य बट्टा होगा। तो इस तरह से समतुल्य बट्टा आराम से आप ज्ञात कर सकते हैं, कोई इसमें दिक्कत नहीं है। देखिए दोस्तों, बहुत सारे किताब में या बहुत सारे टीचरों को मैं देखा हूँ क्या बताते हैं, देखिए ध्यान दीजिएगा क्या बताते हैं, क्या बताते हैं वो ज्ञात करने के लिए सौ घटाव सौ माइनस बट्टा बटा सौ, यहाँ पर एक और करना है सौ माइनस बट्टा, इस तरह से ज्ञात करने के लिए बोला जाता है, इस तरह से। और बोला जाता है कि अगर तीन बट्टा आ जाए तो एक और सौ नीचे कर दीजिए, तीन बट्टा आ जाए तो, चार बट्टा आ जाए तो एक और नीचे सौ कर दीजिए, इस तरह से। ऐसा कुछ नहीं करना है, एक और सौ से गुना कुछ नहीं करना है। ये जो फार्मूला है ना, ये दो बट्टा रहे, तीन बट्टा रहे, चार बट्टा रहे, पाँच बट्टा रहे, सब में ये काम करेगा, है ना। बट्टाएँ, बट्टाएँ का अर्थ होता है सौ में से बट्टा घटा करके और सौ से भाग देना है, ये अर्थ होता है, जैसे मैंने आपको बताया। चलिए कुछ और प्रश्न को देख लेते हैं। चलिए दोस्तों, प्रश्न आपके स्क्रीन पर नज़र आ रहा होगा, इसे पढ़कर बताइए क्या होगा। वैसे मैं तो अभी बताऊंगा ही। देखिए क्या है, एक कंपनी तीन प्रकार के क्रमिक बट्टाएँ, पहली बीस पच्चीस प्रतिशत और पंद्रह प्रतिशत, तीन प्रकार की है। पहली क्या है, पच्चीस प्रतिशत और पंद्रह प्रतिशत। दूसरी क्या है, तीस प्रतिशत और दस प्रतिशत, तीस प्रतिशत और दस प्रतिशत। तीसरी क्या है, पैंतीस प्रतिशत और पाँच प्रतिशत का ये बट्टा है। ऑफर देती है, बताएं कि ग्राहक के लिए बेहतर ऑफर कौन सा है। ऑप्शन भी आपको नज़र आ रहा है ना, तो बेहतर ऑप्शन कौन सा है बताइए। चलिए पहली को हल करते हैं। सौ घटाव सौ गुने पचहत्तर बटा सौ गुने पचासी बटा सौ, है ना। ये तो एक गया, पच्चीस तिया पचहत्तर, पच्चीस चौ सौ, ये चार से कट गया, है ना। चलिए गुना कर दीजिए, पाँच तिया के पंद्रह, आठ तिया चौबीस, एक पच्चीस बटा चार। चलिए इसको भिन्न के घटाव बनाइएगा, चार एक सौ पैंतालीस बटा चार। चलिए भाग दे दीजिएगा तो कितना आ जाएगा, चार तिया के बारह, दो पर पाँच उतरेगा, छः चौ चौबीस, एक पर जीरो उतरेगा, यानी कि चार दूनी आठ पाँच, तो छत्तीस दशमलव दो पाँच पहला का आ गया। चलिए दूसरा ज्ञात करते हैं। दूसरा क्या है, सौ घटाव सौ गुने सत्तर बटा सौ गुने नब्बे बटा सौ, है ना। चलिए ये तो कट गया, अब ये दो जीरो भी कट गया, तो कितना आ गया, सौ घटाव हाँ नौ सत्ते तिरसठ, तो सौ में से तिरसठ गया, कितना बचेगा दोस्तों, सौ में से तिरसठ गया सैंतीस प्रतिशत, ये आ गया सैंतीस प्रतिशत, ठीक है, कितना आ गया सैंतीस प्रतिशत। अब तीसरा का देख लेते हैं दोस्तों, तीसरा का यहीं पर ज्ञात कर लेते हैं। तीसरा क्या है, चलिए देखिए, सौ घटाव सौ गुने पैंतीस है, तो यहाँ पैंसठ बटा सौ गुने उसके बाद पाँच है ना, पाँच प्रतिशत, तो पंचानवे बटा सौ। चलिए सौ से सौ कट गया, सौ घटा ये गुना हो जाएगा दोस्तों पैंसठ और पंचानवे गुना कीजिएगा तो इकसठ पचहत्तर आएगा बटा सौ, इसका आ जाएगा तो सौ घटाव इकसठ दशमलव सात पाँच। चलिए सौ में से इकसठ दशमलव सात पाँच घटाइएगा, सौ में से इकसठ दशमलव सेवन फाइव घटाइएगा तो अड़तीस दशमलव टू फाइव आएगा। तो ये तीसरा है और ये दूसरा है और ये पहला है, तो सबसे ज़्यादा आ जाएगा तीसरा, सबसे ज़्यादा तीसरा आ जाएगा। मतलब ग्राहक के लिए सबसे बेस्ट कौन है? तीसरा, क्योंकि ये तीसरा का कितना आया है अड़तीस दशमलव दो पाँच, दूसरा का कितना आया था सैंतीस परसेंट। चलिए पहला का कितना आया था टू फाइव। तो सबसे बेस्ट कौन है ग्राहक के लिए, सबसे बेस्ट कौन है? सी, तीसरा। प्रश्न में क्या था, प्रश्न में क्या था, हम्म बताइए ग्राहक के लिए कौन सा ऑफर बेहतर है? तो यहाँ तीसरा ऑफर बेहतर है। तो दोस्तों ऐसे प्रश्नों में सभी का आपका समतुल्य बट्टा ज्ञात करना होगा। समतुल्य बट्टा ज्ञात करने के बाद आपको पता चलेगा कि कौन सा बेहतर है। ठीक है, देखते हैं कुछ और प्रश्नों को। दोस्तों प्रश्न है 20 प्रतिशत, बीस प्रतिशत तथा 10 प्रतिशत के छूटों के बराबर छूट कौन है, ये बताइए। देखिए स्क्रीन पर आपको नजर आ रहा होगा, है ना। चलिए समतुल्य बट्टा का फार्मूला बताया है, सौ घटाव सौ गुने बट्टाएँ, तो बट्टाएँ कौन कौन है, बीस बीस दस, तो बीस बीस दस है तो अस्सी बटा सौ गुने अस्सी बटा सौ गुने नब्बे बटा सौ, बस यही तो खेल है। एक सौ से गया एक, और ये भी कट गया और एक ये बचा है, है ना, ये बचा है, तो चार दूनी आठ, पाँच दूनी दस, बस इतना ही है। चलिए गुना कर दीजिए। ऐसे इस तरह के प्रश्नों में नीचे यदि दस आता है तो दस रहने देंगे, क्योंकि भाग देने में काफ़ी अच्छा होता है, तो ये नहीं काटेंगे, ये आठ का आठ रखेंगे और ये दस का दस रखेंगे, ये रहने दीजिए, भाग देने में काफ़ी हद तक मदद मिलती है। तो अठी अठी चौंसठ गुने नौ कर दीजिएगा, बस उसमें दस से भाग दे दीजिएगा। अठी अठी चौंसठ गुने नौ, नौ चौ छत्तीस के छः बाकी तीन, है ना, नौ छक्का चौवन तीन, चौवन तीन संतावन, तो पाँच सौ छिहत्तर बटा दस, तो आराम से इसको लिख सकते हैं ना, आराम से इसको लिख सकते हैं संतावन दशमलव छः, संतावन दशमलव छः लिख सकते हैं ना। चलिए घटा दीजिए ना, सौ में से संतावन दशमलव छः घटेगा तो कितना बचेगा बताइए, बताइए कितना बचेगा।
बयालीस दशमलव फोर बचेगा। तो ये इतना प्रतिशत हो गया आंसर, है ना। तो दोस्तों समतुल्य बट्टा ज्ञात करना काफ़ी आसान है, तो आप सीख गए होंगे समतुल्य बट्टा ज्ञात करने के लिए। तो मैं आशा करता हूं कि यह वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। अपने दोस्तों में भी शेयर ज़रूर कीजिएगा। और आने वाले बट्टा का और भी टाइप काफ़ी महत्वपूर्ण टाइप है जो मैं बताने वाला हूं अगले वीडियो में। दोस्तों अगले वीडियो का आप इंतज़ार ज़रूर करेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।